हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। हिंदी के काव्य खंड के सीरीज को आगे बढ़ाते हुए हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं एक अगला चैप्टर जिसका नाम है लौटकर आऊंगा फिर। तो इस चैप्टर से जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा जो कि आपके Board Exam में पूछने वाला है, सभी क्वेश्चन को मैंने इस वीडियो में कवर करने की कोशिश किया हूं, तो आप वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो ये चैप्टर नंबर 11, अगर आपने एक से टेन चैप्टर तक वीडियो नहीं देखा है तो चैनल के प्ले लिस्ट डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दीजिएगा, वहां से आप जाकर देख सकते हैं, क्योंकि सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बनाया गया है। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि हमारे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहते हैं। जैसे कि आप सभी को पता है कि चैनल के माध्यम से टॉप टेन क्वेश्चन हमेशा आप सभी के लिए लेकर आते रहता हूं, तो आप चैनल के साथ बने रहें। अब बढ़ते हैं इसके क्वेश्चन की तरफ। तो इसका फर्स्ट नंबर क्वेश्चन यह है कि लौटकर आऊंगा फिर, यह क्या है? तो चैप्टर का नाम है लौटकर आऊंगा फिर, और पूछ रहा है कि किसकी कविता है, तो यह किसकी कविता है? तो आपके पास चार विकल्प दिया गया है, मगर इसमें इसमें से आप सभी को राइट आंसर बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो आप सभी को बी नंबर ऑप्शन याद रखना है। इसका right answer B number option होगा। जीवंत दास हैं जो कि लौटकर आऊंगा फिर के लेखक हैं। इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है। फिर इसका अगला क्वेश्चन यह है कि जीवंत दास कौन है? तो लौटकर आऊंगा फिर इसके लेखक है, और पूछ रहा है कि इनका जन्म कब हुआ था। तो आप सभी को बता दें, जैसे कि मैंने पिछले ही बताया था कि जितना लेखक या लेखिका नाम होता है उनसे रिलेटेड जितना क्वेश्चन होता है वो सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है और वो बहुत संभावित होता है Board परीक्षा में आने के लिए, तो उस पर आप विशेष फोकस करें। तो जैसे यह प्रश्न है कि जीवंत दास का जन्म कब हुआ था, तो आपके पास चार विकल्प इसमें भी दिया गया है, मगर इसमें से आप सभी को राइट आंसर बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, तो जल्द से आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इसका राइट आंसर आप सभी को ए नंबर ऑप्शन याद रखना है। अठारह सौ निन्यानवे में जीवंत दास का जन्म हुआ था। इसका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है। फिर इसका अगला क्वेश्चन यह है कि जीवंत दास किस भाषा के रचना करते थे। जैसे कि मैंने आप सभी से बताया था कि जितना लेखक या लेखिका का नाम होता है उसे रिलेटेड जितना क्वेश्चन होगा मैं इस चैनल के माध्यम से आप सभी के लिए प्रथम लेकर आता रहूंगा, पहले उसे लेकर आता रहूंगा, तो आप चैनल के साथ बने रहें। तो प्रश्न यह है कि जीवंत दास किस भाषा के रचना करते थे, इसका राइट आंसर क्या होगा? तो आप सभी को याद कर लेना है सी नंबर ऑप्शन, बंगला भाषा के रचना करते जीवंत दास। इसका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है। फिर इसका अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि जीवंत दास की रचना है, तो जीवंत दास की बहुत सारी रचनाएं हैं और इसमें से बहुत सारी रचनाएं दी गई है, मगर इसमें से आप सभी को राइट आंसर आप सभी को बताना है। तो इसका राइट आंसर आप सभी को याद रखना है ए नंबर ऑप्शन, झारा पालक इसका जीवंत दास की रचना है। इसका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है। अगर प्रश्न पूछे कि जीवंत दास की कौन सी रचना है और चार विकल्प दे और आपको जहां पर भी झारा पालक दिखे उस पर आप सभी को टिक करना है और आगे बढ़ना है। ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बताया गया। फिर इसका अगला प्रश्न यह है कि जीवंत दास की निधन कितनी आयु में हुआ? तो जीवंत दास क्यों कौन है, उनकी निधन कितनी आयु के वर्ष में हो गई। यहाँ पर प्रश्न यह करा कि जीवंत दास की निधन कितनी आयु में हुआ था। आपके पास चार विकल्प इसका भी दिया गया, मगर इसमें से आप सभी को राइट आंसर बताना है। तो इसका राइट आंसर आप सभी को सी नंबर ऑप्शन याद रखना है। जीवंत दास की निधन पचपन वर्ष के आयु में हो गई थी। इसका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है। फिर इसका अगला क्वेश्चन यह है कि जीवंत दास का निधन कब हुआ था? तो इनका निधन पचपन वर्ष के आयु में हुआ था। इससे यही रिलेटेड प्रश्न यह भी है कि जीवंत दास का निधन कब हुआ था? तो आपके पास चार विकल्प इसका भी दिया गया, मगर से इसका राइट आंसर क्या होगा? तो आप सभी को डी नंबर ऑप्शन याद रखना, उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में जीवंत दास का निधन हो गया था। इसका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना। अगर प्रश्न पूछे कि जीवंत दास का निधन कब हुआ था, तो जहां पर भी आप सभी को उन्नीस सौ चौवन देखे उस पर आप सभी को टिक कर देना है। फिर इसका अगला प्रश्न यह है कि कवि क्या बनकर तैरते रहने की कामना करते हैं? तो कवि क्या बनकर तैरते रहने की कामना करते हैं, और इसमें चार विकल्प दिया गया है। जैसे ए में दिया है कि बतख, बी में दिया है हंस, और सी में दिया है मछली, और डी में दिया है सांप। तो इसमें उनका कौन सा चॉइस है जो क्या बनकर और तैरते रहना चाहते हैं? तो इसका राइट आंसर आप सभी को बी नंबर ऑप्शन याद रखना, हंस बनकर हमेशा हमेशा के लिए तैरते रहना चाहते हैं। इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है। फिर इसका अगला क्वेश्चन यह है कि लौट कर आऊंगा फिर ये कौन है? तो चैप्टर का नाम है और इसके लेखक कौन है? तो जीवंत दास है। और ये पूछ रहा है कि कविता में किस फसल के खेत की चर्चा की गई है? तो लौट के आऊंगा फिर कविता में किस फसल की चर्चा की गई है? तो आपके पास चार विकल्प इसका भी दिया गया, मगर इसका राइट आंसर आप सभी को सी नंबर ऑप्शन याद रखना है। लौट कर आऊंगा फिर कविता में किस फसल की चर्चा की गई है? तो धान के फसल की चर्चा की गई है। इसका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है। फिर इसका अगला प्रश्न यह है कि कवि किसके बीच अंधेरे में होने की बात करते हैं? तो कवि किसके बीच अंधेरे में होने की बात करते हैं? तो इसका भी चार विकल्प दिया गया है, मगर इसमें से राइट आंसर आप सभी को डी नंबर ऑप्शन याद रखना है। सारस के बीच अंधेरे में कभी रहने की बात करते हैं। इसका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है। फिर इसका अगला प्रश्न यह है कि रूपसा क्या है? तो रूपसा क्या है? क्वेश्चन थोड़ा सा हट कर और ये क्वेश्चन बार बार आ भी सकता है, तो आप इस पर विशेष फोकस करें क्योंकि यह जैसे रिलेटेड क्वेश्चन होता है इससे भी वे भी आता है। तो रूपसा क्या है? तो इसका राइट आंसर आप सभी को ए नंबर ऑप्शन याद रखना, बंगाल की नदी है जिसे रूपिसा कहा जाता है। इसका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, आप सभी को याद कर लेना है। तो इस चैप्टर से जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाला था, सभी क्वेश्चन को मैंने इस वीडियो में कवर करने की कोशिश किया हूँ। इससे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा तो मैं इसका पार्ट टू वीडियो बना कर लाऊंगा, तब तक आप चैनल के साथ बने रहें। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए और इसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। प्रश्न यह है कि अक्षर ज्ञान किस कवि की रचना है? अगर आप इसका आंसर नहीं जानते हैं तो पिछले वीडियो को देखिए, आप इसका आंसर बता सकते हैं। अभी तक नहीं देखें तो चैनल के प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया जाएगा, वहां से आप जाकर देख सकते हैं। अगर आपको आंसर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में दे। प्रश्न क्या था कि अक्षर ज्ञान किस कवि की रचना है? जैसे ए में दिया कि सुमित्रानंद पंत, बी में दिया है रामधारी सिंह दिनकर और सी में दिया अनामिका और डी में दिया है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो भी राइट आंसर होगा आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। आपको कोई भी डाउट या कंफ्यूजन हो तो आप वीडियो में कमेंट करके पूछ सकते हैं। फिर मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।